Hello friends, welcome in my channel SPT999. This is Vikas with CSS Practical Lecture 18 and in this lecture we are going to discuss about media query, a most demanding topic of the CSS for the responsive websites. अगर आप responsive websites बनाना चाहते हैं तो media query सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसके लिए। बिना media query के आप कोई भी website responsive नहीं बना सकते। प्रीवियस लेक्चर में हमने बात की थी कि रिलेटिव यूनिट्स को यूज़ करके हम कुछ एलिमेंट्स को काफ़ी हद तक responsive बना पाते हैं, बट कम्प्लीटली responsive बनाने के लिए आपको media query पे जाना ही पड़ेगा। तो media query जाने से पहले हम लोग रिस्पॉन्सिवनेस को समझते हैं प्रॉपरली। बेसिकली जब आप website बनाते हैं तो किसी एक डिवाइस पे आप चाहते हैं कि वो ईजिली रन हो, जैसे कि लैपटॉप या डेस्कटॉप। बट आजकल का जो यूज़र है, विजिटर है, जो नेट यूज़र्स हैं, वो ज़्यादातर इंटरनेट पे विजिटिंग करते हैं मोबाइल के थ्रू, यानी ज़्यादातर ट्रैफिक जो होता है वो मोबाइल के थ्रू आता है, या फिर वेबसाइट्स को डेस्कटॉप और लैपटॉप पे भी ओपन किया जाता है। तो हम ये चाहते हैं कि हमारी website डेस्कटॉप पे भी प्रॉपर ओपन हो, लैपटॉप पे भी ओपन हो, टैबलेट पे भी ओपन हो और मोबाइल पे भी ओपन हो। पहले क्या होता था कि हर एक साइज़ के लिए, मोबाइल के लिए अलग website बनाई जाती थी। तो अगर आपको याद हो, फेसबुक वगैरह हम पहले चलाते थे तो उसमें मोबाइल पे अगर जब आप ओपन करते थे फेसबुक को तो उसमें m dot Facebook dot com लिख करके आता था। तो वो एम बेसिकली मोबाइल को रिप्रेजेंट करता था कि मोबाइल के लिए वो website अलग से डिज़ाइन करी गई है। लेकिन आजकल ऐसा नहीं है कि हर एक डिवाइस प्लेटफॉर्म के लिए हम अलग-अलग website को डिज़ाइन करें। media query का यूज़ करके हम एक ही website में इतने सारे फीचर्स ऐड कर देते हैं और उसको इस तरीके से बनाते हैं कि वो हर एक डिवाइस पे जाके अलग-अलग तरीके से बिहेव करे। तो जैसे आप उसे मोबाइल पे ओपन करते हैं, वो मोबाइल के साइज़ के अकॉर्डिंग अपने लेआउट को एडजस्ट करता है, और अगर आप टैबलेट पे ओपन करते हैं तो वो टैबलेट के साइज़ के अकॉर्डिंग खुद को एडजस्ट करता है। तो आपकी website में जितने भी एलिमेंट हैं, H one, H two, nav, tool bars, tables, जो कुछ भी आपने बनाया हुआ है, इमेजेस वगैरह, स्लाइडर्स वगैरह, उन सबको हम एक प्रॉपर साइज देते हैं डेस्कटॉप के अकॉर्डिंग, और फिर उस पर media query लगाते हैं कि अगर ये website मोबाइल पे ओपन की जाएगी तो इन सारे एलिमेंट्स का साइज़ क्या होगा, कलर क्या होगा, लेआउट क्या होगा, वो सारा हम डिफाइन करते हैं। इसी चीज़ को हम रिस्पॉन्सिवनेस कहते हैं website की। और क्योंकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा फोकस रहना है मोबाइल पे, क्योंकि ज़्यादा यूज़र मोबाइल पे यूज़ करते हैं इंटरनेट, इसलिए हमारी website जो है वो मोबाइल फ्रेंडली होनी चाहिए, या फिर सभी डिवाइस पे ओपन होगा, बट मोबाइल पे हम ज़्यादा फोकस रहते हैं, बाकी ओपन तो सभी डिवाइसेस पे होगी। तो आइए चलते हैं media query कैसे लगाते हैं responsive बनाने के लिए, वो समझते हैं। यहाँ पे हमने एक डिव लिया हुआ है जिसको हमने 600 600 की हाइट भी दी है। इसमें कुछ कंटेंट लिखा हुआ है, तो उसके लिए हमने 15 VW का साइज दिया है। VW viewport width हम प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं, बैकग्राउंड कलर भी दिया हुआ है।
और इसका आउटपुट देखते हैं, ये रहा। अब अगर आप इसके साइज़ को घटाने की कोशिश करें तो आप देखेंगे कि इसका कंटेंट चेंज हो रहा है क्योंकि वी डब्ल्यू लगा है, लेकिन इस डिव की हाइट भी चेंज नहीं हो रही है। तो अब इस जो डिव है इसकी हाइट भी चेंज करने के लिए हमें क्या करना है, हम मोबाइल के साइज़ को पता करेंगे कि मोबाइल का एक स्टैंडर्ड साइज़ क्या होता है और उस साइज़ पे पहुंच के हम अपनी website को किस उस पे लेआउट पे रखना चाहते हैं। तो अब चलते हैं इस पे अलग-अलग साइज़ पे सेट करने के लिए। हम चाहते हैं कि जब ये मोबाइल के साइज़ पे आए तो डिव का साइज़ चेंज हो जाए, तो हम उसके लिए क्या लगाते हैं, यहाँ पे देखिएगा at the rate media, media screen, ये बेसिकली media query लगाने का टूल है या प्रॉपर्टी है आप कह सकते हैं। इसके बाद हम इस पे एंड लिखेंगे और यहाँ पे ब्रैकेट लगाएंगे और ब्रैकेट में लिखेंगे मैक्स, मैक्स विड्थ। तो मैक्स विड्थ, मैक्स हाइट, ऐसे ही मिन विड्थ और मिन हाइट, इन प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करके हम स्क्रीन साइजेस को फिगर आउट करते हैं और उसके हिसाब से CSS चेंज करते हैं। तो जैसे हमने यहाँ पे ले लिया, मान लो कि 600 ले लिया, वैसे मोबाइल का साइज़ आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं या फिर स्टैंडर्ड साइज़ चेक करने के लिए आप यहाँ पे भी जा सकते हो, राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करो। जब आप इंस्पेक्ट करोगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा, ये देखिए मोबाइल के अलग-अलग साइजेस हैं, टैबलेट के साइजेस हैं, यहाँ से आप पता कर सकते हो कि किस साइज़ पे रखना है और किस साइज़ पे कैसा दिखाई देगा, वो आप चेक कर सकते हो। अदरवाइज़ ये भी एक तरीका है कि आप स्क्रीन का साइज़ इस तरीके से कम करें, ऐसे करके घटाते बढ़ाते रहें, तो इस तरीके से भी आपको पता चल जाएगा किस साइज़ पे कितना किया हुआ है। स्क्रीन का साइज़ पता करने का ऑनलाइन टूल भी होता है, आप ऑनलाइन भी पता कर सकते हो। ऑनलाइन स्क्रीन साइज़ लिखोगे, ब्राउज़र साइज़ लिखोगे तो वो बता देगा। 1366 पिक्सल इसकी विड्थ होती है बाय डिफ़ॉल्ट, और जितना आप कम करते जाओगे उसके हिसाब से काम करेगा। हमने 600 पे यहाँ पे लगाया और इस पे डिव का साइज़ देते हैं, जैसे कि हमने इसको टारगेट किया, डी वी वन टारगेट करते हैं, और हमने कहा कि जब स्क्रीन का साइज़ 600 के नीचे आ जाए, यानी मैक्स विड्थ, मैक्सिमम विड्थ 0 से 600 के बीच अगर रहे स्क्रीन का साइज़ तो क्या विड्थ होगी। तो हमने कहा 300 कर देना, 300 पिक्सल कर देना हाइट, और विड्थ क्या कर देना, विड्थ भी हमने कहा 300 पिक्सल कर देना, और बैकग्राउंड कलर क्या करना, हमने कहा बैकग्राउंड कलर येलो कर देना, क्योंकि हो सकता है छोटे साइज़ पे वो कलर सही ना दिखाई दे, तो हम छोटे साइज़ के लिए दूसरा कलर ले लेते हैं। अब यहाँ पे आप आओ और इस स्क्रीन साइज़ को थोड़ा सा कम करो, डिक्रीज़ करोगे, जैसे ही 600 पे पहुँचेगा इस बॉक्स का साइज़ चेंज हो जाएगा। सॉरी, हमने शायद यहाँ पे पिक्सल नहीं लगाया है, तो पिक्स लगा देते हैं, पी एक्स। अभी देखो आप 600 पिक्सल के साइज़ पे जैसे ही पहुंचा तो चेंज कर लिया। तो यहाँ से चेंज हो रहा है, ये वो प्लेस है, ये वो पॉइंट है, ब्रेक पॉइंट है जहाँ पे स्क्रीन का साइज़ 600 पे आ रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से आप अलग-अलग साइज़ के लिए हाइट और विड्थ सबके लिए लगा सकते हो। ऐसे ही आप हाइट को टारगेट कर सकते हो कि किस हाइट पे आए तो ये चेंज करे। अगर हाइट विड्थ दोनों दे दिया है तो हाइट विड्थ दोनों साथ में लेगा ये, तभी चेंज कर पाओगे आप। जैसे मान लो हमने यहाँ पे दे दिया एंड मैक्स हाइट, मैक्स हाइट। तो हाइट में हमने क्या कर दिया है कि सपोज हमने इसको भी 600 कर दिया या 700 पिक्सल कर दिया। अभी आप देखो इसको आप 600 पे लेके आओ, ये देखो चेंज हो गया। मैक्स हाइट हमने 700 पिक्सल कर रखी है, हम इसको 500 पिक्सल करते हैं। अभी देखो 600 पिक्सल विड्थ होने के बाद भी ये चेंज नहीं हो रहा है। क्यों चेंज नहीं हो रहा है? क्योंकि शायद हाइट ज़्यादा है, तो जब तक हाइट का पैरामीटर भी इसके इक्वल नहीं होगा तब तक ये नहीं करेगा। तो अब इसको कम करते हैं तो हाइट भी 500 के नीचे आनी चाहिए। अब देखो जैसे ही 500 के नीचे आया, दोनों कंडीशंस फुलफिल हो रही हैं, विड्थ भी 600 के नीचे और हाइट भी 500 के नीचे है, तो इसने चेंज कर दिया। तो आप किसी एक पे लगा सकते हो या दोनों हाइट विड्थ दोनों को टारगेट कर सकते हो इस तरीके से। अब मैं यहाँ पे एक छोटा सा प्रोग्राम बना रहा हूँ जिसमें हम कई अलग-अलग साइजेस के लिए media query लिखेंगे। तो मैं अलग-अलग साइज़ के लिए लिख लेता हूँ, फिर आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये डिव मैंने लिखा हुआ है, डिव की हाइट 600 है, विड्थ 600 है, एज इट इज़ है, बैकग्राउंड कलर मैंने चेंज कर दिया है, फॉन्ट्स रेड कलर कर दिया, फॉन्ट साइज 15 वी डब्ल्यू है। अब देखो यहाँ पे मैंने एक media query लगाई और हमने कहा कि अगर मैक्सिमम विड्थ 600 हो तो 600 के लिए येलो कलर रखना, ठीक है। और फिर हमने एक दूसरी media query लगाई है कि अगर 601 से लेकर के 800 के बीच में हो, ठीक है, यानी मिनिमम विड्थ उसकी 601 हो और मैक्सिमम 800 हो, हम सिर्फ अभी विड्थ को लेकर के चल रहे हैं, तो 600 से 800 के बीच में हो तो उसका कलर ब्लू कर देना और हाइट भी 300 300 कर देना। सेम थिंग हमने यहाँ पे एक media query लगा रखी है कि अगर उसकी मिनिमम विड्थ 800 हो और मैक्सिमम 900, यानी 800 से 900 के बीच की अगर उसकी विड्थ है पिक्सल में, तो हाइट विड्थ 400 कर देना, 100-100 पिक्सल बढ़ा रहे हैं, और बैकग्राउंड कलर 100 कर दे, सॉरी ग्रीन कर देना। फिर हमने 901 से लेके 1000 के बीच में लगाया कि अगर 901 से पिक्सल से हो और 1000 के बीच में हो तो पिंक कलर कर देना। मैंने आपको बताया कि स्क्रीन का जो फुल विड्थ साइज है वो 1366 पिक्सल है, तो आप देखो 1000 तक तो हमने कवर कर लिया है कि 600 तक, 600 तक क्या रहेगा, येलो रहेगा, और हाइट विड्थ भी चेंज हो रही है 100-100 पिक्सल करके। 600 तक येलो रहेगा, सिक्स से 800 तक ब्लू रहेगा, 800 से 900 तक ये ग्रीन रहेगा और 900 से 1000 तक ये पिंक रहेगा। और अगर 1000 के ऊपर जाता है तो फिर इसका डिफ़ॉल्ट साइज जो हमने दे रखा है ऊपर वो रहेगा और कलर क्या रहेगा, रेड रहेगा। तो अब चलते हैं इसके आउटपुट पे एक बार देखते हैं। ये देखो ये अभी अपने फुल साइज पे है, यानी 1366 पे है।
जैसे हम इसको कम करेंगे तो ये वन थाउजेंड के नीचे जैसे ही आएगा ये चेंज करेगा पिंक कलर में, क्योंकि हमने नाइन थाउजेंड सॉरी नाइन हंड्रेड से वन थाउजेंड के बीच में दे रखा है। ये देखो पिंक कलर पे आ गया नाइन हंड्रेड से वन थाउजेंड के बीच। अब जैसे हम इसको कम करेंगे एट हंड्रेड के बीच में तो ये ग्रीन कलर पे आएगा। फिर उससे जैसे ही कम करेंगे अब तो ये कलर ब्लू पे पहुंचा, और जैसे हमने चेंज किया आगे चल के तो ये हमें येलो पे पहुंचा देगा। तो अलग-अलग साइज़ पे हमने दे रखा है, ये देखो चेंज कर रहा है अलग-अलग साइज़ पे, स्क्रीन साइज़ पे। और क्योंकि हमने हेलो को डब्ल्यू वी डब्ल्यू में दे रखा है इसलिए वो भी चेंज हो रहा है। तो इस तरीके से media query लिखते हैं। हर एक एलिमेंट को टारगेट करके media query लिखी जा सकती है, या फिर जिस एलिमेंट के लिए रिक्वायर्ड है सिर्फ उसके लिए लिखो और बाकी को रिलेटिव यूनिट से टारगेट करो। हमेशा रिलेटिव यूनिट भी काम नहीं आती है और हमेशा media query लिखना भी काम नहीं हो आता है। दोनों चीज़ें मिल करके काम करती हैं तो एक बेटर responsive website बनती है। वैसे मोस्ट ऑफ द केसेस में हम css का ग्रिड सिस्टम यूज़ कर लेते हैं लेआउट बनाने के लिए, तो ज़्यादा बेटर होता है अगर आप ग्रिड सिस्टम पे अच्छे से प्रैक्टिस कर लें, या फिर बूटस्ट्रैप का ग्रिड सिस्टम होता है। हम लोग बूटस्ट्रैप पे भी एक लेक्चर देखने वाले हैं, तो बूटस्ट्रैप का ग्रिड सिस्टम भी काफ़ी रिस्पॉन्सिव मोबाइल फ्रेंडली है, तो ज़्यादातर लोग उस, उसका ग्रिड सिस्टम यूज़ करते हैं ताकि हम media query कम से कम लिखें, media query हमें ज़्यादा ना लिखनी पड़े, क्योंकि media query लिखना काफ़ी हेडेक का काम होता है। एक एक चीज़ को ध्यान रखना होता है, उसकी हाइट विड्थ पे, अम, अम, फिगर आउट करना होता है। ज़रा सी गड़बड़ होती है तो पूरा लेआउट गड़बड़ हो जाता है। तो अगर हम पहले से स्टैंडर्ड डिज़ाइन जो बने हुए हैं हमारे पास media query लगी हुई है उनमें पहले से, वो यूज़ कर लेते तो ज़्यादा बेटर होता है। तो css का ग्रिड सिस्टम या फिर बूटस्ट्रैप का ग्रिड सिस्टम काफ़ी स्मार्ट और एडवांस ग्रिड सिस्टम है बूटस्ट्रैप का, तो हम उसको यूज़ कर लेते हैं अपने लेआउट्स डिव वगैरह बनाने के लिए। तो कैसे यूज़ करते हैं हम लोग बूटस्ट्रैप वाले लेक्चर में समझेंगे। तो दोनों चीज़ें समझ लीजिए, जिसकी प्रैक्टिस आप अच्छी कर पाएँ और जिसको बेटर ढंग से यूज़ कर पाएँ वो आप यूज़ कर सकते हैं। खुद से media query लिखें या फिर बूटस्ट्रैप का ग्रिड सिस्टम यूज़ करें। तो इसे आप css का लास्ट लेक्चर समझ सकते हैं। वैसे एक लेक्चर इसमें हम और देखेंगे जिसमें हम css के कुछ एडवांस टॉपिक्स पढ़ेंगे, वेरिएबल्स बनाना देखेंगे, एंड उसके बाद वी एस कोड को इंस्टॉल करना और उसके इंस्टॉलेशन और शॉर्टकट के बारे में थोड़ा समझेंगे, एंड then JavaScript start करेंगे। So guys, that's all for this lecture. If you have any doubt or question, then you can contact, like, share and subscribe the channel. Thanks for watching.